कि ये डांस करती है, क्यों करती है भाई? गांव में रहने वाली लड़कियों के लिए होता है ये कि गांव में रहती है, डांस करती है, क्यों करती है ये? अपने एजुकेशन में अपनी बढ़ोतरी करवाओ, एजुकेशन करो, अपनी I S Y S बनो। लेकिन
Charkhi Dadri news channel में सभी दर्शकों का स्वागत है। इस समय Charkhi Dadri में राजकीय कन्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में मौजूद है और यहां पर ग्यारह तारीख से सत्रह तारीख तक बाल महोत्सव चलने वाला है। ऐसे में कुछ बच्चों से बातचीत करने वाले हैं, इस बाल महोत्सव में वो भाग लेकर कैसा महसूस कर रहे हैं और आगे किस तरह से उनकी परफॉर्मेंस वो देने वाले हैं। आपका क्या नाम है,
My name is Janvi from West Girls Senior Secondary School Charkhi Dadri.
कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? आपकी परफॉर्मेंस हो चुकी है यहाँ पे,
हाँ, मैं एक बार पहले भी आई थी यहाँ पे लास्ट ईयर गीता महोत्सव में।
कैसा लग रहा है यहाँ पे?
बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब अलग ही कॉन्फिडेंस होता है यहाँ पे आके, बहुत अच्छा लगता है।
आपका क्या नाम है?
मीनाक्षी।
अच्छा, कैसा लगा यहाँ परफॉर्म करके?
अभी परफॉर्म पिछले साल किया था तब तो अच्छा था, बट यहाँ पर थोड़ी सी पार्शियलिटी भी होती है, जैसे गवर्नमेंट स्कूल वालों की, मतलब वो चाहते हैं कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे भी आगे निकलें, इस वजह से थोड़ी सी पार्शियलिटी कर देते हैं। इस बार हम आए हैं कि अगर अब की बार आए हैं तो हम अब की बार ट्रॉफी लेकर ही जाएंगे इधर से।
किस तरह का डांस है?
ये मतलब एक टाइप से जोश का धार्मिक भी लगा सकते हो आप, मतलब एक मतलब रूह रूह कांप जाए ना, इस टाइप का कुछ डांस है, classical plus.
मतलब classical plus Patriotic है।
इस तरह से जो सरकार कार्यक्रम करवा रही है उससे बच्चों को कितना फायदा होगा?
बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है क्योंकि उनमें टैलेंट की ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि बच्चों के है ना टैलेंट को देखा नहीं जाता। जो गर्ल्स होती हैं उनको दबाया जा सकता है कि ये डांस करती है, क्यों करती है भाई? गांव में रहने वाली लड़कियों के लिए होता है ये कि गांव में रहती है, डांस करती है, क्यों करती है ये? अपने एजुकेशन में अपनी बढ़ोतरी करवाओ, एजुकेशन करो, अपनी I S Y S बनो। लेकिन मैं ये नहीं चाहती हूँ कि ऐसा हो कि डांस अगर पैशन मानते हैं तो डांस के लिए भी होना चाहिए कि पेरेंट्स सपोर्ट करें डांस के लिए।
जी अच्छा, एक बात बताएं, पढ़ाई के साथ साथ डांस जैसी एक्टिविटी कितना इंपॉर्टेंट रखती है?
ज़्यादा पढ़ाई भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन आप जितना पढ़ाई को इम्पोर्टेंस दे सकते हो ना, उतना आप डांस को भी दे सकते हो।
जी, क्या कभी आपके सामने ऐसा ऐसी परिस्थिति आई है कि मम्मी पापा ने या किसी और ने कहा हो कि डांस वगैरह मत कीजिए, केवल पढ़ाई करो पढ़ाई करो, बंदिश बंदिशें?
मेरे साथ तो वो आती, मेरे साथ तो अब की बार भी आई थी, लेकिन मैं मना लेती हूँ मेरे पापा को, बोलती हूँ कि मेरी पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, फिर पापा मार्क्स वगैरह देखते तो कुछ नहीं कहते, ऐसे बोलते तू पढ़ेगी नहीं, डांस में जाएगी, क्लास बंक वगैरह कुछ होएगा, इस टाइप से बोलते हैं।
क्या कहते हैं पापा? अच्छा, अगर लड़कियां डांस करती हैं तो पढ़ाई पर कोई फर्क पड़ता है?
I think नहीं, अगर हम स्कूल में मान लो अगर हम स्कूल में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो हम घर पे जाके पढ़ते भी हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
फिर ऐसा लोगों को क्यों लगता है कि अगर लड़कियां खेलेंगी या फिर कोई सांस्कृतिक वगैरह कुछ डांस वगैरह सीखेंगी तो उनकी पढ़ाई में कोई ना कोई बाधा आएगी, ऐसा क्यों लगता है?
उनको लगता है कि अगर वो डांस में चली गई ना तो वो सिर्फ डांस ही करेंगी, पढ़ाई के ऊपर फोकस नहीं करेंगी।
जी, और जो लड़कियां आपकी न्यूज़ देखने वाली हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगी कि वो आगे बढ़े?
हम ये कहना चाहेंगे कि जितना आप पढ़ाई पे कंसंट्रेट करते हो, पढ़ाई पे फोकस करते हो, उतना ही आप अपने जो प्रोफेशन बनाना चाहते हो, आप जितने जिसमें आपका टैलेंट है उसको भी आप फॉलो करो।
जी, जैसा कि इस कार्यक्रम के दौरान हमने बच्चों से बातचीत की है, उनका कहना है कि उन्हें काफ़ी अच्छी बातें यहाँ से सीखने को मिल रही है और काफ़ी मेहनत के साथ वो यहाँ पहुँचे हैं और कहीं ना कहीं प्रथम स्थान प्राप्त करेंगे। Charkhi Dadri news channel के साथ जुड़े रहें, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।